मस्ते और पहला गुत्राखंड मैं हूँ इस वक्त कोची में और आपको ग्राउंड दिखाता हूँ कि किस तरह का टर्फ है ऐसे हम अपने सिटी में भी बना सकते हैं यह देखिए यह है यहाँ पर सेवने साइट का छोटा ग्राउंड है उससे भी छोटा है तो यह यह उसको किस तरह से किया गया है यह दूसरे ग्राउंड में जा रहा हूं जो में ग्राउंड है वहां पर किस तरह से उसको बना गया और ढखा रहा है और इसको अगर आप देखोगेंगे तो यह जो बोड से यह बोड्स लगा दिये हैं उसमें नीचे बस इतना ही है इससे ना तो कोई गेम डिस्टरब हो रहा है ना कुछ यह मार्किंग देखें मार्किंग के बाद में थोड़ा सा गयप है यह सेवने साइट का है तो यह जो बोड्स लगा दिये हैं क्योंकि 20 by 40 का जो स्टैंडर ड्र लास्त तक उपर भी नेट है ताकि बॉल कहीं बाहर ना जाए उपर भी नेट है इधर लाइट्स हैं पूरा कवर्ड चारों तरफ से यह लाइट्स है उपर देखें और उसके बाद में यह कवर्ड है सारा यह पूरा अब देखेंगे तो यह बोड्स लगा दियें दोनों और यह गोल पोस्ट है यह है गोल पोस्ट के गोल पोस्ट इसका छोटा होता है 20 by 40 का ग्राउंड और जो गोल पोस्ट है वो है आपका 2.14 हाइट और 3.66 उसकी विट है यह जो गोल लाइन है इस साइट तो दोनों गोल की तरब को कोई बोर्ड नहीं है आपने देखा होगा ब्लाइंड फुबल में भी कॉर्नर्स होता है यह साइड में तो यह दोनों तरफ लैंथवाइस बोर्ड लगे रहे हैं दोनों तरफ यह क् clown और इसी ground को अभी को ऑगे मारक्ट है उसके लिए जो सबने साइड है उसके लिए लेकिन जैसे ही होता है इस में हम मारकिंग कर देते हैं यहां से professionals किंन हो जाती है जब हम इसको 6 मेंटर का डी लेकर बनाते हैं अपने स्टैंद हुआउट कैफ से तो हो जाता रहे यह यलो यह जो यद्रि मर्किंग है गोल की पर इा है उसके लिए गोल के रहे हैं इससे बाहर बाकी लोग है, वो लोग भी डिस्टर नहीं होंगे, यह है मैंने चुछ आपको दिखाओं, बाकी बहुत सारे सिटीज में, जहां पर भी पॉसिबल है, यह हम बना सकते हैं, एक ही टर्फ जो बन रहा है, उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं, ब्लाइन फुटबॉल के लिए एक बहुत अच्छा है, किसी भी सहर में, कहीं पर भी अगर टर्फ बन रहा है, तो यह भी हम वहाँ पर बना सकते हैं, अब फिलहाल हमारी प्रैक्टिस का टाइम हो रहा है, हम चलते हैं, सब आचुके हैं, और यह मैं आपको ग्राउंड दिखाना चाहरा था, क्योंकि आज खाली है, तो इसले सोच आपको दिखा दू, आपको इस तरह का है, ऊपर से भी नेट है, ताकि बॉल इदर दर कहीं न आ जाए, कवर्ड है पूरा अगर आप देखेंगे तो,